गुरफपूर में तेखी धूप के करण गुरुवार सुभा से लोग उमस भरी गर्मी से बेहाल रहे, पूरे दिन लोग पसीने से तरबतर होते रहे, मौसम विभाग के अनुसार गुरुवार को बालल चाये रहेंगे, शुकरुवार को हलकी बारिश के आसार है, बारिश नह गया है, उसमें आज तो गुरफपूर को ग्रीन जोर में आयमनी दारा रखा गया है, तेकिन आगामी दो दिनों में गुरफपूर के चेत्रकों ने यलो जोन में दिया हुआ है, जिसे यह अनुमानित किया सकता है कि अगले इस दो दिनों में चुटकुड वर्शा होगी, और कुछ जवहों पर भारी वर्शा भी हो सकती है, तो इस तरह का का पुरा अनुमान आयमनी दारा उप्लप्ट कराए गया है, अब मौसां कुल ले कि उनकुछ उचना है, भियादार पदम की जा रहे हैं कि अगर बारिस हो रहा है, तो ऐसे तरह आगा साउधानिया बतने देखें, बार साथ के दिनों में प्राय इस तरह दिखा जाए तो एक बहुत अच्छी पेसी स्टड़ी है रही कि गोरफूर में अभी फिछले संडे को एक आपक रूप में वजरपात की घटनाएं घटित हो रही थी, लेकिन मीडिया के सायोग से, ITMS के सायोग से, और जो ह सीरियसली वर्क कर रहे हैं, तो ये एक समधाय में पॉजिटिव मैसेज है, कि लोग सतर्क रहे रहे हैं वजरपात की से, और सर्पतर जैसी कटनाओं से, तो इसमें भी अगर कोई स्थरी की सुचना है रहती है, तो इसमें भी मैं आपकी चैनल के मादें से यही अपील करू करा सकते हैं, कहीं कोई दिकत नहीं होगी उसमें, एकल पेड के लीचे कते ही ना कड़े ना हो, विजरी के कम गों इतियादी काश कड़े ना हो, क्योंकि ये लाइट्निंग का प्रक कर लेते हैं, और गटनाए कटी तो दी की संभावावनाय रहती है, तो इसलिए अबने आ